बिहार को अराजकता में ढकेल कर पूरे देश के अंदर जो माहौल बनाना चाहते हैं, पूरी तरह से विफल रहे हैं। और जिनके कांग्रेस मुक्त भारत के पक्ष में जो आंदोलन लेकर के चले थे, आज उन्हीं की गोद में बैठकर आज इनके नेता पाकिस्तान के बारे में भी क्या-क्या बोल रहे हैं, किस हद तक गिरेंगे माननीय मुख्यमंत्री जी।
बिहार के मुख्यमंत्री और बिहार के उप मुख्यमंत्री कल हरियाणा में थे और हरियाणा में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। जनसभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने बीजेपी भगाओ देश बचाओ आंदोलन के जरिए जनसभा को संबोधित किया और उसमें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि 2024 में सभी विपक्ष की पार्टियों को एकजुट होना होगा ताकि देश से बीजेपी को हटाया जाए। हालांकि जब आज इस पर हमने बिहार के नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा से सवाल किए तो उन्होंने सीधे शब्दों में कहा कि ये जो एकजुटता की बात हो रही है वो उससे कुछ नहीं होगा। 2024 में भी बीजेपी की सरकार आएगी केंद्र में, क्योंकि देश की जनता जानती है कि देश में किसकी सत्ता होनी चाहिए और कौन देश का विकास करेगा। वहीं उन्होंने तंज कसते हुए कहा है कि जिस तरीके से ये जो सभा संबोधित की गई थी उसमें कोई भी मुख्यमंत्री नहीं दिखा अन्य राज्यों का। ये जो सभा थी सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचारियों की सभा थी और जो लोग थे वो एकजुट करने की जो बात कर रहे हैं वो ऐसे लोग हैं जो भ्रष्टाचारियों को बचा रहे हैं। क्या कुछ कर रहे हैं विजय सिन्हा, सुनते हैं।
आज हरियाणा में जिस तरह से मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री बिहार के अपने परिवारवाद भ्रष्टाचार को संरक्षित सुरक्षित करने के लिए लोगों से मदद की उम्मीद लेकर गए थे, कोई मुख्यमंत्री का नहीं आना और जितने इनके स्वाभाविक स्वरूप में साथ देने वाले लोग हैं, सभी भयभीत लोगों की जमात आज राष्ट्रवाद के पथ पर चलने वाले देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो विरोध अपने स्वार्थ महत्वाकांक्षा की पूर्ति के लिए कर रहे हैं, बिहार को अराजकता में ढकेल कर पूरे देश के अंदर जो माहौल बनाना चाहते हैं, पूरी तरह से विफल रहे हैं। और जिनके कांग्रेस मुक्त भारत के पक्ष में जो आंदोलन लेकर के चले थे, आज उन्हीं की गोद में बैठकर आज इनके नेता पाकिस्तान के बारे में भी क्या-क्या बोल रहे हैं, किस हद तक गिरेंगे माननीय मुख्यमंत्री जी, आपको अब निर्णय करना होगा।
तो सुना आपने, सीधे तौर पे विजय सिन्हा ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पे तंज कसा है और कहा है कि जो एकजुटता की बात कर रहे हैं, पहले बिहार की विकास की बात कर ले। बिहार में उन्होंने क्या क्या किया है वो सबको पता है। और जो कल वो हरियाणा में जनसभा को संबोधित कर रहे थे और बीजेपी भगाओ आंदोलन के साथ जनसभा को संबोधित कर रहे थे, उससे कुछ होगा नहीं। 2024 में पुनः केंद्र में बीजेपी की सरकार रहेगी, क्योंकि देश की आवाम जानती है कि किसको अपना प्रधान सेवक बनाना। वहीं बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव पे भी तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचारी हैं और भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए लगातार कोशिश की जा रही है। हालांकि कोई भी भ्रष्टाचारी बचने वाला नहीं है। वहीं कल बिहार के मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी दिल्ली में सोनिया गांधी से भी मुलाकात किए हैं। दोनों ने सादा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि विपक्षी एकजुटता की बात हो चुकी है और जब कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हो जाएगा तो उसके बाद फिर से सब एक साथ बैठेंगे और फिर इस बात पे चर्चा की जाएगी। अब देखने वाली बात है कि जब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली दौरे से वापस आते हैं तो क्या कुछ कहते हैं। बने रहिएगा Live Bihar के साथ। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।